दोस्तों नमस्कार, hindi वेब जगत में स्वागत है। इस वीडियो में जानेंगे RAM aur ROM me antar kya hai, यानी कि ये दोनों ही RAM aur ROM कंप्यूटर की प्राइमरी मेमोरी है या यानी कि मेन मेमोरी कहते हैं। तो इन दोनों में काफ़ी अंतर है, तो इस वीडियो में जानेंगे इन दोनों में क्या-क्या अंतर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो RAM क्या है इस विषय में भी जानेंगे और ROM क्या है, ये दोनों का अंतर में क्या-क्या डिफरेंट है ये सभी हम जानेंगे। RAM का फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी, यानी कि RAM कंप्यूटर की प्राइमरी या मेन मेमोरी कहा जाता है। तो RAM कंप्यूटर के अस्थायी मेमोरी यानी कि टेम्परेरी मेमोरी होती है। RAM में डाटा या प्रोग्राम अस्थायी रूप से स्टोर रहता है। कंप्यूटर बंद होने पर यानी कि बिजली जाने पर RAM में स्टोर हुआ डाटा मिट जाती है यानी कि डिलीट हो जाती है, इसलिए RAM को वोलेटाइल या अस्थायी मेमोरी कहते हैं। तो जानेंगे अभी ROM के बारे में। ROM क्या है, यानी कि ROM का फुल फॉर्म है read only memory. ROM computer की प्राइमरी मेमोरी है, ये भी दोनों ही RAM भी प्राइमरी है, ये भी प्राइमरी है, लेकिन ROM कंप्यूटर के स्थायी मेमोरी यानी कि परमानेंट मेमोरी होती है। RAM हो गया अस्थाई और ROM हो गया स्थायी यानी कि परमानेंट, जिसमें कंप्यूटर के निर्माण के समय ही प्रोग्राम को स्टोर कर दिए जाते हैं। इसमें कोई डाटा लॉस नहीं होते, यानी कि इसमें कोई डाटा डिलीट या लॉस नहीं होते, तो इसलिए इसे नॉन वोलेटाइल मेमोरी भी कहते हैं। ROM को नॉन वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं और RAM को वोलेटाइल मेमोरी, यानी कि RAM में डाटा अस्थाई है, टेम्परेरी है, और ROM में डाटा जो परमानेंट है, परमानेंट मेमोरी है RAM ROM जो। और ROM में कोई डाटा लॉस होने के चांसेस नहीं होते हैं, लेकिन, अ, RAM में अगर कंप्यूटर बंद हो जाते हैं तो वो डाटा लॉस हो जाते हैं। तो जानते हैं इन दोनों में क्या-क्या कितने प्रकार के होते हैं, यानी कि RAM कितने प्रकार के होते हैं, ROM कितने प्रकार के होते हैं, इस बारे में जानेंगे। तो RAM तीन प्रकार के होते हैं और ROM चार प्रकार के होते हैं। तो जानेंगे पहले RAM के बारे में। RAM तीन प्रकार का जो है वो क्या क्या है। एस RAM कहते हैं, यानी कि static random access memory, S RAM का फुल फॉर्म है। और डी RAM, डी RAM का फुल फॉर्म है डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। और S D RAM, S synchronous dynamic random access memory. और ROM के प्रकार जानेंगे। ROM चार प्रकार के हैं। जो पी ROM, पी ROM का फुल फॉर्म है programmable read only memory. E P ROM, E P ROM का फुल फॉर्म है Erasable programmable read only memory और E E P ROM. E E P ROM का फुल फॉर्म है electrical erasable programmable read only memory और फ्लैश ROM, फ्लैश ROM का फुल फॉर्म है फ्लैश रीड ओनली मेमोरी। ये दोनों का प्रकार भी हो गया। अभी आगे बढ़ते हैं। RAM और ROM की विशेषता क्या है, है ना, इन दोनों में क्या फीचर्स है, जो विशेषता इसकी क्या खासियत है, तो इस विषय में जानेंगे। तो चलते हैं, RAM का इस्तेमाल रीड और राइट करने के लिए करते हैं, है ना, RAM का इस्तेमाल रीड और राइट करने के लिए ही करते हैं। लेकिन ROM केवल पढ़ सकते हैं, ROM में ओनली पढ़ सकते हैं, इसमें कोई राइट करने के लिए या एडिट करने के लिए नहीं होता। तो ROM केवल पढ़ने के लिए है, यानी कि रीड करने के लिए। RAM मेमोरी वोलेटाइल या अस्थायी होते हैं, जिसका मतलब कंप्यूटर का पावर ऑफ या कंप्यूटर बंद हो जाने बंद हो जाने पर डाटा भी लॉस्ट यानी कि डिलीट हो जाते हैं RAM में। ROM में क्या होता है देखेंगे। ROM स्थायी यानी कि परमानेंट मेमोरी है, यानी कि नॉन वोलेटाइल मेमोरी भी कहते हैं ROM को। अर्थात कंप्यूटर बंद या पावर ऑफ होने पर भी डाटा लॉस नहीं होती, यानी कि डाटा डिलीट नहीं होती है, लेकिन RAM में डिलीट हो जाती है। तीसरा डिफरेंट है इसका, इसका RAM का स्टोरेज कैपेसिटी कम होता है। ROM मेमोरी का स्टोरेज कैपेसिटी RAM से भी कम होता है। ये RAM से ROM और भी कम होते हैं मेमोरी में। इसका स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि RAM का स्पीड बहुत ही ज़्यादा होते हैं, लेकिन ROM का स्पीड थोड़ा कम होते हैं, RAM से कम होता है। RAM बहुत महंगा होता है, यानी कि कॉस्टली होते हैं RAM. ROM RAM से काफ़ी सस्ता होता है, ROM RAM से सस्ता होता है। तो इस वीडियो में RAM और ROM का अंतर यानी कि डिफरेंसेस क्या थी तो शायद आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो में इतना ही है। तो अगर वीडियो को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक शेयर और
सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.